इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं crypto trading tax के बारे में। जी हाँ, तो देखिए अगर आप क्रिप्टो के अंदर ट्रेडिंग वगैरह करते हैं, चाहे पी टू पी करते हैं या फिर फ्यूचर ट्रेडिंग करते हैं, माइनिंग से इनकम होती है, एयर ड्रॉप से होती है, तो इन सभी की रिपोर्टिंग इनकम टैक्स रिटर्न के थ्रू कैसे की जाएगी। जी हाँ, तो देखिए इसके अंदर आपको I T R three file करनी पड़ती है। नॉर्मली वैसे I T R to के अंदर भी काम चल जाता है और I T R to के ऊपर मैंने इसके पहले एक पूरा डिटेल वीडियो भी वैसे बना रखा है, इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। लेकिन देखिए अगर आप ट्रेडिंग करते हैं, जो बिजनेस टाइप वाली इनकम्स होती है क्रिप्टो से रिलेटेड, वो I T R to के अंदर पॉसिबल नहीं हो पाती है, उसको आपको I T R three के अंदर इंसर्ट करना होता है। तो ये I T R three में कैसे रिपोर्टिंग होती है, बाकायदा कैसे कैलकुलेशंस वगैरह होती है, ये सब कुछ जानने को मिलेगा आपको इस वीडियो के अंदर। स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप एक टैक्स एक्सपर्ट के थ्रू बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर अपनी जो है I T R filing, crypto की I T R filing file कराना चाहते हैं, टी डी एस का रिफंड क्लेम करना चाहते हैं, तो मैंने व्हाट्सएप की लिंक आप लोगों को डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, जहां से आप हमारी Services अवेल कर सकते हैं। पहले बात करते हैं कि जो क्रिप्टो के ऊपर, जो ट्रेडिंग के ऊपर टैक्स लगता है, आखिर वो कैसे कैलकुलेशन वगैरह होती है, किस हेड के अंदर होती है। तो देखिए नॉर्मली जो ट्रेडिंग का जो होता है वो बेसिकली बिजनेस की इनकम का पार्ट होता है। नॉर्मली अगर आप मान लीजिए इंडियन मार्केट के अंदर एफ एंड ओ यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग वगैरह करते हैं तो उसको बिजनेस इनकम की तरह ट्रीट किया जाता है। अब क्रिप्टो के अंदर क्या है, इनकम टैक्स ये बोलता है डेफिनेटली इसको भी जो है बिजनेस इनकम की तरह ट्रीट किया जाएगा, लेकिन जो टैक्स रेट है ना वो इसके अंदर स्लैब रेट के अकॉर्डिंग नहीं लगेगी, इसके अंदर लगेगी आपकी स्पेशल टैक्स रेट। जी हाँ, जिसको गवर्नमेंट ने जो अपने बजट के अंदर भी इंट्रोड्यूस किया था एक सौ पंद्रह बी बी एच के अंदर, और ये अब I T R form के अंदर भी आ चुका है, बाकायदा I T R to और I T R three form दोनों के अंदर आ चुका है। तो इसके ऊपर भाई स्पेशल टैक्स रेट जो है आपका थर्टी परसेंट लगने वाला है। जी हाँ, तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं अगर ट्रेडिंग करता हूँ, ट्रेडिंग से मेरे को जो प्रॉफिट होता है चाहे लॉस होता है, मेरे को उसके ऊपर जो है स्लैब रेट के अकॉर्डिंग टैक्स देना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पे भी थर्टी परसेंट का ही टैक्स रेट लगेगा और इसकी जो रिपोर्टिंग होगी वो बाकायदा I T R three के अंदर होगी, I T R to के अंदर इसको आप रिपोर्ट नहीं कर पाओगे। अब देखिए यहाँ पे जो हेड होता है बिजनेस का, जो हेड होता है, जो क्रिप्टो का कॉलम होता है, उसी में आपको बिजनेस का जो हेड देखने को मिल जाता है। अभी मैं आपको लाइव जाके दिखाऊंगा उसके अंदर किस किस टाइप की अर्निंग यहाँ पे कवर हो सकती है। इसके अंदर आपकी मोस्टली पी टू पी जो ट्रेडिंग होती है, जो आप आपके पास जो भी करेंसी होती है आप पी टू पी के थ्रू जो एक्सचेंज करते हैं उसके ऊपर जो भी आप प्रॉफिट कमाते हैं वो इसके अंदर कवर होती है। इसके अलावा किसी भी टाइप की ट्रेडिंग हो गई, अगर आपका माइनिंग का भी बिजनेस है तो वहाँ पे भी आपको जो क्रिप्टो करेंसी रिसीव हो रही है तो उसको भी भाई इसी कॉलम के अंदर यहाँ पे आपको दिखाना पड़ेगा। इसके अलावा आजकल कई लोग जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स यानी फ्यूचर या ऑप्शन जो ट्रेडिंग वगैरह करते हैं तो वहाँ पे उनको एक एडवांटेज मिल सकता है, क्योंकि ये एक तरह से ग्रे एरिया है। जी हाँ, तो जैसे अगर आप कई सारे न्यूज़ पोर्टल के ऊपर पढ़ेंगे तो वहाँ पे बताया गया है कि क्रिप्टो के अंदर जो फ्यूचर के जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वहाँ पे जो है आप एक तरह से प्राइस के ऊपर बैठ लेते हैं, आपको कोई भी यहाँ पे वीडीए का ट्रांसफ़र नहीं करना पड़ता। तो गवर्नमेंट के जो वर्चुअल डिजिटल असेट्स के जो लॉ है वो इसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होंगे और यहाँ पे आप बाकायदा एक नॉर्मल बिजनेस इनकम दिखा सकते हैं और वहाँ पे आपका जो टैक्स रेट है वो स्लैब रेट के अकॉर्डिंग लगेगा। तो ये एक तरह से ग्रे एरिया है। तो अभी राइट now जो भी फ्यूचर ऑप्शन के अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं स्पेशली क्रिप्टो के अंदर, वो डेफिनेटली इस चीज़ को यहाँ पे कंसिडर वगैरह कर सकते हैं। तो चलिए भाई मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं अपने पोर्टल के ऊपर लॉगिन कर लेता हूँ। तो लॉगिन करने के बाद में भाई सबसे पहले काम क्या करना है, अगर आपने इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंज यूज में लिए हुए तो डेफिनेटली आपका टीडीएस वगैरह कटा होगा, तो आप अपना एआईएस यहाँ पे चेक कर सकते हैं। एएस के अंदर नॉर्मली क्या होता है, आपके पैन कार्ड के अगेंस्ट में गवर्नमेंट के पास में जो भी इन्फॉर्मेशन है, चाहे उस पर टीडीएस कटा है नहीं कटा है, वो आपको सारी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे आपको क्रिप्टो के कॉलम्स भी देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद में सिंपली यहाँ पे आपको ई फाइल में जाना है, यहाँ पे आपको फाइल इनकम टैक्स रिटर्न मिल जाएगा। आपको चौबीस सौ पच्चीस सेलेक्ट करना है, ऑनलाइन मोड सेलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पे मैं आपको जो है पूरा स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे वैसे मैंने ऑलरेडी जो है वीडियो बना रखा है I T R three के ऊपर, तो मैं आपको ना सीधा क्रिप्टो वाले कॉलम के अंदर ही ले चलूंगा। बाकी स्टेप बाय स्टेप अगर आपको सीखना है तो इस वीडियो को प्लीज चेकआउट कर लेना, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। देख सकते हैं गाइस मैं अपनी I T R three के सारे शेड्यूल्स के अंदर यहाँ पे आ चुका हूँ। अब इसमें यार बहुत सारे शेड्यूल होते हैं, सैलरी का होता है, हाउस प्रॉपर्टी का होता है, बिजनेस का भी होता है। आपको क्या करना है, सीधा यहाँ पे वीडीए वाले शेड्यूल के अंदर आना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको शेड्यूल वीडीए मिल जाएगा, income from the transfer of the virtual digital asset. जी हाँ, और I T R to के अंदर भी भाई सेम शेड्यूल होता है, वहां पे भी कोई डिफरेंस नहीं होता है। इस शेड्यूल के ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो है आपको डिटेल्स वगैरह ऐड करनी है, तो ऐड डिटेल्स पे आपको क्लिक करना है। अब देखिए चीज़ें तो यहाँ पे सेम रहती है, जो I T R to में रहता है वही यहाँ पे I T R three में रहता है। यहाँ पे एडवांटेज क्या मिल जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको हेड मिल जाता है। जी हाँ, तो केवल जो कैपिटल गेन का हेड है वो केवल आपको I T R to में देखने को मिलता है, लेकिन जो बिजनेस इनकम का हेड है वो केवल आपको I T R three के अंदर देखने को मिलता है। तो अगर जैसे मैंने बताया अगर आप ट्रेडिंग वगैरह कर रहे हैं, पी टू पी ट्रेडिंग वगैरह हैं या ठीक है, या माइनिंग से आपकी इनकम वगैरह है, तो वो इनकम आपको इस बिजनेस इनकम वाले हेड के अंदर यहाँ पे दिखानी पड़ेगी। अब यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन क्या क्या चाहिए, यहाँ पे आपको एक एक ट्रांजेक्शन डालना पड़ेगा, date of acquisition, date of transfer, आपने किस वैल्यू के ऊपर जो है यहाँ पे किसी भी कॉइन को बाय कर रखा है, किस वैल्यू के ऊपर आपने सेल किया है, कितना आपने प्रॉफिट कमाया है, कितना लॉस कमाया है। तो इस तरह से यहाँ पे आपको एंट्री डालनी पड़ती है। जैसे कि मैं आपको डेमो डेटा जो इंसर्ट करके दिखा देता हूँ। जैसे मान लो मैंने इसी साल जो है यहाँ पे एक क्रिप्टो जो है यहाँ पे कॉइन खरीदा, उसको मैंने बेचा, ठीक है, मैंने उसके ऊपर ट्रेड लिया था। मान लो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मेरी जो है एक तरह से मान लीजिए पाँच लाख रुपए है और मेरी जो कंसिडरेशन है वो मान लीजिए छह लाख रुपए है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक लाख रुपए का मेरा प्रॉफिट यहाँ पे सिंपली आ चुका है। वहीं पे अगर मान लीजिए मैं लॉस के अंदर जाता, अगर मान लीजिए सेल वैल्यू मेरी चार लाख रुपए होती, तो आप देख सकते हैं ये लॉस को काउंट नहीं करता है। लेकिन ध्यान रखिएगा स्टिल आप यहाँ पे एंट्री वगैरह डाल सकते हैं, लॉस की कोई दिक्कत नहीं है। मेनली यहाँ पे आपको प्रॉफिट की एंट्रीज जो है कंसिडर करनी होगी। तो जैसे यहाँ पे मैं ऐड बटन पे क्लिक करूंगा तो ये बिजनेस इनकम के अंदर मेरा एक लाख रुपए का प्रॉफिट यहाँ पे वीडीए के अंदर रिपोर्टिंग हो चुका है। अब टैक्स रेट के ऊपर भाई कोई इंपैक्ट नहीं आएगा, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे अगर आप नीचे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं income chargeable at special tax rate, इस कॉलम को आपको जो है ओपन करना है। और यहाँ पे अगर आप नीचे नीचे बॉटम के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आप देख, देख सकते हैं एक सौ पंद्रह बी बी एच आपको 66 नंबर कॉलम पे मिलेगा, income from the virtual digital asset. और यहाँ पे आप बाकायदा देख सकते हैं दो हेड्स आपको अलग अलग देखने को मिल रहे हैं, बिजनेस एंड प्रोफेशन का मिल रहा है और कैपिटल गेन का मिल रहा है। तो भाई आपने ट्रेडिंग की है, आपने माइनिंग की है, उससे आपको जो प्रॉफिट हुआ है वो यहाँ पे आपको बाकायदा दिखेगा और थर्टी परसेंट का टैक्स रेट यानी कि तीस हज़ार रुपये का टैक्स रेट आपका लगने वाला है। और जैसे कि यहाँ पे आपको मार्जिनल जो रिलीफ होता है न्यू टैक्स रिजीम में, उसका भी आपको जो है यहाँ पे रिलीफ वगैरह देखने को मिल जाता है। तो जैसे स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो, अगर मेरा तीस हज़ार रुपये का टैक्स यहाँ पे लग रहा है, ठीक है, तो उसमें पच्चीस हज़ार रुपये की मेरे को एटी सेवन ए के अंदर रिबेट मिल जाती है। अगर मेरी कोई और दूसरी कोई भी इनकम नहीं है तो न्यू टैक्स में ये आपको फायदा देखने को मिल जाता है। तो अगर आपका टीडीएस वगैरह भी कटा हुआ है तो इजीली आप एक अच्छा खासा रिफंड भी यहाँ पे क्लेम कर सकते हो। तो अल्टीमेटली बात करूँ तो रिपोर्टिंग करने के लिए आपके पास में simply sale value, buy value या एक अप्रॉक्स प्रॉफिट या फिर लॉस आपके पास में होना चाहिए। क्रिप्टो के यहाँ पे सिंपल से तीन रूल काम करते हैं। एक परसेंट का टीडीएस यहाँ पे लगता है, जो कि मोस्टली अगर आप इंडियन एक्सचेंज के साथ में जाओगे तो वो डिडक्ट करके गवर्नमेंट को जमा करा देते हैं। बाकी अगर आप फॉरेन एक्सचेंज यहाँ पे यूज़ करते हो तो फिर भाई वो आपकी लाइबिलिटी बन जाती है, लेकिन अगर उसको आप लाइबिलिटी को पूरा नहीं कर पाते स्टिल आपको आईटीआर तो फाइल करनी ही करनी है। टैक्स रेट की बात करूँ, थर्टी परसेंट का टैक्स रेट लगता है और आप यहाँ पे क्रिप्टो के लॉस को ना तो कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, ना ही यहाँ पे आप सेट ऑफ कर पाओगे एक दूसरे के अगेंस्ट में। जी हाँ, तो इस चीज़ का भी यहाँ पे डेफिनेटली ध्यान रखिएगा। तो भाई अगर मैं मोटा मोटा यहाँ पे डिफरेंस की बात करूँ तो सिंपल सा आईटीआर टू के अंदर आपको कैपिटल गेन का कॉलम देखने को मिलता है, लेकिन आईटीआर थ्री के अंदर आपको बिजनेस का भी कॉलम देखने को मिलता है। बाकी जो टैक्स रेट लगती है उसका कोई इंपैक्ट नहीं है, वो सेम लगने वाला है जी। So guys, hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए, और आप अगर एक्सपर्ट के थ्रू इस टाइप की कॉम्प्लिकेटेड आईटीआर को यहाँ पे फिलअप कराना चाहते हैं अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर, link in the description box, एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। Thank you guys, thank you very much.